घर के आंगन या बगीचे की रौनक बढ़ाने वाले पौधे आपको कंगाल बना सकते हैं। ये पौधे भले ही वातावरन को शुधर रखने में मदद करते हैं। लेकिन वास्तु शास्त्र के अनुसार इन पेड़ पौधों का संबंध आपके भागय और दुर्भागय से भ होता है। आपको बताते हैं ऐसे साथ पौधों के बारे में जो देखने में बेहत खूपसूरत है। लेकिन घर में दुर्भागय लेकर आते हैं। जोतिशाचार्य डॉक्टर अर्विंद मिश्र ने बताया कि वास्तु विज्ञान के अनुसार घर का निर्मान जीवन में स दुख और संपन्नता लाता है। इसी प्रकार यदि आपके घर में पौधे वास्तु के अनुरूप नहीं हैं। तो ये आपके जीवन पर प्रतिकूल प्रभाव डाल सकते हैं। जोतिशाचार्य ने बताया कि आपको कौने से पौधे घर में रखने से बचना चाहिए। फर्स्ट, काटेदार पौधे घर हो या कार्याले कभी भी काटेदार पौधे नहीं रखने चाहिए। गुलाब को छोड़कर आप कैक्टस या अन्या आकर्शक दिखने वाले काटेदार पौधों को रखने से बचें। सेकंड, बोनसाई आजकल बोनसाई पौधों का घर में रखने का चलन तेजी से बढ़ा है। मान्यता के अनुसार इमली के पेड़ पर बुरी आत्माओं का वास होता है। इसलिए इस बात का विशेश ध्यान रखें। जहां ऐसे पेड़ हैं, वहां घर बनाने से बचें। 4. महंदी महंदी के पेड़ तो अमूमन घरों में मिल ही जाते हैं, कारण है कि इनके पत्तों को घिसकर महिलाए हाथों पर लगाने और बालों में भी लगाती है। हाला कि ये पेड़ लाबकारी औशदियों का खजाना कहा जाता है, लेकिन वास्तु के अनुसार ये पेड़ घर के लिए अशुब है। 5. सूखे पौधे मरे, मुर्जाये या सूखे पौधे भी घर में कभी नहीं रखने चाहिए। ये भागे में बाधा डालते हैं, वही लोग अकसर बुके को घर पर सजा कर छोड़ देते हैं, जिनके फूल सूख जाते हैं, इन्हें भी अप्शकुन माना जाता है। 6. कपास कपास का पौधा, रेश्मी कपास का पौधा और पलमायराई का पेर, एक प्रकार का तार का पेर भी घर के आसपास लगाया जाए, तो इसे भी अशुब माना जाता है। 7. पौटेट पौधे वही घर की दिवारों को आकरशक बनाने के लिए कहीं भी गमलों को लटका देते हैं, लेकिन जान लीजिये छोटा हो या बड़ा, घर की उत्तर और पूर्व की दिवारों पर गमले वाले पौधे लगाने से बच्चे, ये भी अशुब माना जाता है। झाल